आज हम आए हैं टोयोटा के शोरूम में और हम एक टोयोटा की बहुत अच्छी गाड़ी दिखाने वाले हैं आपको। तो चलिए शोरूम के अंदर चलते हैं। हेलो नमस्कार दोस्तों, नाम है मेरा बॉबी और यूट्यूब पे जानकारी देनी मेरी हॉबी। आज हम आपके सामने लाए हैं, ये है टोयोटा का हिलक्स, देख सकते हो बहुत अच्छा ट्रक प्लस गाड़ी, दोनों चीज़ का कॉम्बिनेशन है ये। पांच लोग बहुत आसानी से बैठ जाते हैं और पीछे स्पेस भी बहुत अच्छा देखने को मिल जाता है। ये ऑटोमेटिक वेरिएंट आपके सामने खड़ा है, इसमें कई सारे वेरिएंट मिल जाते हैं हमें। सबसे पहले हम इसके फीचर की बात करेंगे तो इसकी जो सीट है वो आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हो, आपको सिर्फ एक बटन प्रेस करना है, सीट एडजस्ट हो जाएंगी। और भी पावर स्टीयरिंग है, स्टीयरिंग पे बहुत सारे कंट्रोल मिल जाते हैं। अगर पीछे की बात करें तो पीछे तीन लोग बहुत कंफर्ट तरीके से बैठ जाते हैं, आपको कोई दिक्कत वगैरह नहीं होगी पीछे बैठने में। और देख सकते हो बहुत अच्छा स्पेस देखने को मिल जाता है। और पीछे आपको अगर सामान वगैरह रखना है तो इसमें सामान वगैरह, और ये जो पाइप देख रहे हो आप, ये भाई लोहे के हैं और यहाँ पे हिलक्स की ब्रांडिंग भी की गई है, देख सकते हो आप लोग। बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन बनाया है ये टोयोटा ने। पांच लोग भी बैठ सकते हैं बहुत कंफर्ट तरीके से। और पीछे अगर हम स्पेस की बात करें तो ये मैं आपको एक बार खोल के दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे आपको एक कैमरा भी देखने को मिल जाता है और यहाँ पे ब्रांडिंग की गई है टोयोटा की, देख सकते हो। और यहाँ पे आप अपना फुट रेस्ट मिल जाता है आपको, जैसे पैर वगैरह रख के ऊपर आसानी से चढ़ सकते हो। यहाँ पे हमें पीछे कैमरा भी मिल जाता है और जो हमें आगे स्क्रीन में दिखा देगा कि आप गाड़ी बैक वगैरह कर रहे हो। इसको आप एक बटन प्रेस करोगे आसानी से ऑटोमेटिकली खुल जाता है। बहुत अच्छा फीचर लगाइए। और आपको कैसा लगता है ये वाला ट्रक नीचे हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जो लोग वीडियो पर नए आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। जैसे ही मैं वीडियो डालूं वीडियो आप तक पहुंच जाए और आप उसी टाइम उसको देख लो। अब चलते हैं हम आगे। तो बहुत अच्छे हमें डी आर एल्स देखने को मिल जाते हैं, देख सकते हो आप लोग। और डुअल टोन के डुअल, अभी तो इसमें सिंगल टोन एलॉय है, लेकिन डुअल टोन के एलॉय अगर आप चाहो तो डलवा सकते हो इसमें। और ये सीट मैं आपको दिखाता हूँ एक बार, ये ऑटोमेटिकली एडजस्टेबल है, आप एक बटन प्रेस करोगे ऑटो। और स्पीकर साउंड सिस्टम इसमें पहले से ही आ रहा है, बहुत अच्छा साउंड सिस्टम है। और ऑल पावर विंडो देखने को मिल जाती हैं, लॉक अनलॉक के बटन मिल जाते हैं, इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन भी अवेलेबल है, देख सकते हो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे। और स्टीयरिंग की बात करें, बहुत सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। कुछ कुछ स्टीयरिंग फॉर्च्यूनर जैसी लग रही है, क्योंकि भाई टोयोटा का है तो थोड़ी बहुत चीज़ें तो मैच खा जाती हैं। और यहाँ पे हमें सन ग्लास होल्डर देखने को मिल जाता है, लाइट देखने को मिल जाती है, लेकिन फॉर्च्यूनर की लाइट इससे बहुत ज़्यादा बेटर है। ये भाई जिस हिसाब से ट्रक भी है और पांच लोगों की जगह भी है, बहुत अच्छा कंफर्ट लेवल देखने को मिल जाता है। और जिन लोगों को इसकी ज़रूरत है वो बहुत आसानी से इसको प्रेफर कर सकते हैं। और देख सकते हो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे ये ये एक बार मैं आपको इस पर आपको वो भी मिल जाता है, टच स्क्रीन भी मिल जाता है और डुअल टोन का डैशबोर्ड देखने को मिल जाता है, देख सकते हो। और यहाँ से आप चारों इंडिकेटर एक साथ ब्लिंक कर सकते हो, ये ऑप्शन तो हर में होता है। और ऑटोमेटिक वेरिएंट है, यहाँ पे हमें साइड में एक ग्लव बॉक्स मिल जाता है, इसमें हमें चार्जिंग का ऑप्शन भी अवेलेबल है, देख सकते हो आप लोग। और यहाँ पे आपको इको मोड भी मिल जाता है, पावर मोड भी मिल जाता है। दो यहाँ पे कप होल्डर मिल जाते हैं और दो चार्जर अवेलेबल हैं, देख सकते हो मैं आपको दिखा रहा हूँ, दो चार्जर है, एक ये और एक ये। और अगर बात करें ग्लव बॉक्स की तो हमें दो यहाँ पे ग्लव बॉक्स देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे एक बटन प्रेस करोगे एक खुल जाएगा, दूसरा बटन प्रेस करोगे दूसरा ग्लव बॉक्स खुल जाएगा। तो ये स्पेस के मामले में कोई कमी नहीं है, पांच लोग बैठ जाते हैं, बहुत अच्छी स्पेस है। और ऐसा लगे कि बहुत कंजस्टेड होके बैठते हैं, ऐसा भी नहीं है, बहुत अच्छी स्पेस है भाई, बहुत अच्छी पावर भी जनरेट कर देता है। अगर हम इंजन की बात करें तो लगभग सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ के समथिंग इंजन देखने को मिल जाता है, सत्ताईस सौ पचपन के आसपास की बात कर रहा हूँ मैं। और डीजल वेरिएंट है और ये ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों में आता है। आपको कौन सा पसंद है, यहाँ से आप अपना आगे का बोनट भी खोल सकते हो और साइड का फ्यूल टैंक भी खोल सकते हो, दोनों चीज़ यहीं पे हमें देखने को मिल जाती है। अब हम इसको करेंगे बंद, पीछे की तरफ चलेंगे, पीछे हमें कि क्या क्या और कितना कुछ देखने को मिल जाता है। तो पीछे भाई sound system, power window available है, चार्जिंग का सॉकेट मिल जाता है, देख सकते हो। और चाइल्ड सेफ्टी लॉक भी अवेलेबल है इसमें हमें, देख सकते हो, मैं आपको दिखा रहा हूँ एक बार। और यहाँ पे आपको ये मिल जाता है, जैसे आप कुछ कुछ आपके पास सामान है तो आप वो इसमें टांग सकते हो, ये ये खोल के टांग सकते हो। पीछे दो एसी वेंट देखने को मिल जाते हैं आपको। और ये पीछे से मैं आपको दिखा रहा हूँ लुक डैशबोर्ड की बहुत अच्छी लग रही है। अगर आप अंदर बैठे हो तो आपको ऐसा फील ही नहीं होगा। फोर बाई फोर वेरिएंट भी आता है, फोर बाई टू भी आता है, डीजल ऑटोमेटिक, डीजल मैनुअल दोनों अवेलेबल है। बीच में हमें आर्मरेस्ट भी मिल जाता है, अगर आप चार लोग बैठते हो, पीछे दो लोग बैठते हो तो आर्मरेस्ट को खोल सकते हो, तीन लोग बैठते हैं तो आपको बंद करना पड़ेगा। और अगर आप पीछे से भी कांच का शीशा लगा हुआ है जिससे आप अपना सामान वगैरह देख सकते हो कि आपका पीछे क्या क्या सामान रखा हुआ है। और स्पेस के मामले में भाई कोई कमी नहीं है, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी पावर जनरेट कर देता है। और जैसे देख, अगर अब मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ग्राउंड क्लियरेंस, इसका ग्राउंड क्लियरेंस बहुत अच्छा है। जैसे आप ऑफ रोडिंग के शौकीन हो, सामान वगैरह लेके ट्रिप पे जा रहे हो तो आपको कोई दिक्कत वगैरह नहीं आएगी कि कहीं पे फंस भी सकता है। फोर बाई फोर अवेलेबल है, सामान रख जाएगा, पांच लोग आगे बैठ जाएंगे और पांच लोगों का सामान पीछे रख जाएगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ स्पेस कितनी मिल जाती है। देखो ज़मीन से लेके भाई बहुत अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। और मैं आपको एक बार अंदर बैठ के भी दिखाता हूँ कि लेग रूम कितना है। तो भाई देख सकते हो आप लोग, लेग रूम बहुत अच्छा है। अभी ये वाली पीछे वाली सीट मैंने बहुत पीछे कर रखी है, लेकिन फिर भी लेग रूम बहुत अच्छा है। प्राइस रेंज की बात करेंगे तो लगभग चौंतीस लाख से लेके पैंतीस लाख तक अलग अलग वेरिएंट चले जाते हैं, पैंतीस छत्तीस लाख तक एक्स शोरूम प्राइस चली जाती है। बाकी ऑन रोड प्राइस हर स्टेट के हिसाब से, हर जगह के हिसाब से थोड़ी थोड़ी डिफर कर जाती है। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आपको ये वाली गाड़ी चाहिए, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग जाके विजिट कर सकते हो। Thank you for watching. Next video में जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर।